आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question says जब हम Ethanol का कंप्लीट ऑक्सीडेशन कराते हैं, Ethanol का कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है तो इनमें से आपका क्या प्रोडक्ट बनता है ये आपसे पूछा गया, राइट। सो आपको देखो समझना होगा, अगर हम बात करते हैं ऑक्सीडेशन की, सो ऑक्सीडेशन बेसिकली आपका एक ऐसा केमिकल प्रोसेस होता है जिसमें इधर हम क्या कराते हैं, एडिशन कराते हैं आपके ऑक्सीजन एटम का, राइट, या हम क्या कराते हैं, रिमूवल होता है आपके पास of your hydrogen atom, right. या तो आप ऑक्सी मतलब एडिशन कराओगे ऑक्सीजन एटम का या रिमूवल कराओगे आपके हाइड्रोजन एटम का, राइट। सो उसे हम ऑक्सीडेशन कहते हैं। अब अगर मैं Ethanol की बात करती हूँ, सो Ethanol बेसिकली आपका क्या होता है, C H three C H two O H, right. इसका कंप्लीट ऑक्सीडेशन देखो हो रहा है। अब देखो होता क्या है, ये आपका Ethanol है। सो, अगर हम इसका ऑक्सीडेशन कराते हैं, सो फर्स्ट स्टेप में बेसिकली यहाँ पर क्या देखने को मिलता है कि यहाँ पर आपका क्या है, रिमूवल होता है हाइड्रोजन का, राइट, क्योंकि because आपके पास यहाँ पर पहले क्या बनता है, जब हम इसका क्या है पार्शियल ऑक्सीडेशन कराते हैं, सो आपके पास फॉर्मेशन होती है C H three C H O की, राइट। सो इसे हम कहते हैं Ethanal कह सकते हो आप, या आप इसको क्या कह सकते हो, एसिटल्डिहाइड भी कह सकते हो, राइट। ये बेसिकली आपकी क्या क्लास ऑफ एल्डिहाइड है, राइट। आप देख सकते हो कि पहले आपके पास इनिशियली आपके पास देखो, आपके पास यहाँ पर दो हाइड्रोजन्स, मतलब टोटल आपके पास यहाँ पर देखो, अगर मैं बात करती हूँ, सो अगर मैं पूरे कंपाउंड में बात करती हूँ तो सिक्स हाइड्रोजन्स थे। अब आपके पास क्या सिर्फ और सिर्फ फोर हाइड्रोजन है, मतलब दो हाइड्रोजन्स का रिमूवल हुआ है। So removal of hydrogen atom is also oxidation, fine. अब फर्दर क्या होता है कि फर्दर जब हम कंप्लीट ऑक्सीडेशन कराएंगे तो अब आपके पास फॉर्मेशन हो जाती है C H three C O H की, राइट। अब आप देख सकते हो यहाँ पर आपके पास क्या है, एक ऑक्सीजन का हमने यहाँ पर क्या एडिशन कर दिया, राइट, क्लियर। ऑक्सीजन का एडिशन हो रहा है, मतलब अगेन ऑक्सीडेशन है। और इसे हम क्या कहते हैं, क्योंकि देखो दो कार्बन एटम्स है, सो इसको आप कहोगे इथ लगाओगे, बट क्योंकि आपके पास एसिडिक ग्रुप है so ethanoic acid, clear, ethanoic acid, because कोई अनसेचुरेशन भी नहीं है, सो ये अल्केन फैमिली में आपका आएगा। आप इथेनॉइक एसिड भी कह सकते हो और आप इसको एसिटिक एसिड भी कह सकते हो। सो आपके पास जब कंप्लीट हमारे पास ऑक्सीडेशन होता है, सो आपके पास एसिटिक एसिड या इथेनॉइक एसिड की फॉर्मेशन होती है। सो अमंग दिस हमारे पास एसिटिक एसिड है, सो ये आपका ऑप्शन थर्ड करेक्ट होगा। एसिटल्डिहाइड फॉर्म होता है बट वो आपका partial hydrolysis, hydrolysis sorry partial oxidation से होता है। हमें कंप्लीट ऑक्सीडेशन का बताना चाहिए तो that will be acetic acid. So option third आपका करेक्ट होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।